और अब वक्त हो गया है एक लजीज डिश को तयार करने में लगने वाली मेहनत से पर्दा उठाने का मेट गाला में दीपिका पारुकोंड को बाबी डॉल की तरह सजाना भी आसान नहीं था तो चलिए देखते हैं कि दीपिका को मेट गाला में वो परफेक्ट लुक देने में क्या क्या किया गया मेट गाला दोहजार उनीस में दीपिका के इस बार्भी लुक ने भले ही दुनिया भर में लोगों को उनका दिवाना बना दिया हो लेकिन दिपिका तो अब अपने बाजी राओ यानी रनवीर की ही दिवानी है जुसका असर मेट गाला में भी दिखा शोशल मीडिया पर दिपिका का एक डांस वाइरल हो रहा है जुसमें वो मेट गाला के रेड कापिट में जाने से पहले अपनी और रनवीर की फिल्म बाजी राओ मस्तानी के गाने पर डान्स टेप करती नजर आई दावा तो ये भी किया जा रहा है कि उन्होंने रनवीर की फर्माईश पर ये डान्स किया क्योंकि गाना गाने वाले की आवाज रनवीर जैसी सुनाई दी शायद तभी डान्स के स्टेप करने के बाद डिपिका ये भी जताने से नहीं चूकी कि उन्होंने किसी की फर्माईश पूरी की है अब डिपिका के इस डान्स से भला कौन खुश नहीं होगा इस दिपिका के इस डांस ने नहीं बलकि मेट गाला के दोरान कैद हुए दूसरे खूबसूरत लमों ने भी जदा दिया कि दिपिका और रनवीर की बॉंडिंग कितनी खास है चाहे रेड कापिट पर एंट्री का वक्त हो या फिर बार्बी की तरह सजने धजने की तैयारियां ऐसा लगा कि दिपिका के जहन में सिर्फ रनवीर ही बसे हो यही वजह रही है कि उन्होंने इस बार के मेट गाला इवेंट की थीम तक को रनवीर से जोड़ दिया लेकिन इसके बहाने भी वो अपने और रनवीर के प्यार की कहानी बताने से नहीं चुकी